फिलहाल देश के प्रमुख उत्पादक राज्यों, खासकर महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश और कर्नाटक में प्याज की कीमतें काफ़ी नीचे चल रही हैं, जिस वजह से किसान अपनी उत्पादन लागत भी नहीं निकाल पा रहे। लेकिन आने वाले दिनों में कीमतों में तेजी की संभावना जताई जा रही है, क्योंकि इन प्रमुख उत्पादक राज्यों में कई दिनों से जारी बारिश के मद्देनजर प्याज की खरीफ फसलों को नुकसान पहुँचने की आशंका बढ़ गई है। फिलहाल खरीफ सीजन की आवक कर्नाटक में और छिटपुट तौर पर महाराष्ट्र में भी शुरू हो गई है। महाराष्ट्र में खरीफ प्याज की आवक मुख्य रूप से अक्टूबर में शुरू होती है। वहीं इन राज्यों में पछेती खरीफ प्याज की रोपाई फिलहाल चल रही है। देश में कुल प्याज उत्पादन में जहां रबी प्याज की हिस्सेदारी सत्तर फीसदी है, वहीं खरीफ और पछेती खरीफ फसलों की हिस्सेदारी बीस फीसदी और दस फीसदी के आसपास है। जानकारों के अनुसार मौजूदा बारिश से जहां एक और तैयार खरीफ फसलों को नुकसान हो रहा है, तो वहीं पछेती खरीफ फसलों को भी क्षति पहुंच रही है, जिसकी बुआई अभी की जा रही है। भारतीय सब्जी उत्पादक संघ के अध्यक्ष की माने तो बीते दिनों से महाराष्ट्र के साथ उत्तरी कर्नाटक के प्याज उत्पादक इलाकों में अच्छी बारिश हो रही है। खेतों में पानी भरने से प्याज की जड़ खत्म हो रही है, जिससे खरीफ सीजन वाले प्याज की फसल को नुकसान के कारण उत्पादन घट सकता है। इससे अगले महीने प्याज के दाम बढ़ने की उम्मीद की जा रही है। अभी किसानों को प्याज की ज्यादातर कीमत 10 से 14 रुपए किलो मिल रही है। बहुत अच्छी क्वालिटी वाले प्याज के भाव 17 रुपए किलो तक हैं। अगले महीने भाव बढ़कर 20 रुपए किलो के ऊपर जा सकते हैं, ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है। वहीं राष्ट्रीय बागवानी अनुसंधान एवं विकास प्रतिष्ठान की माने तो उनका कहना है कि इस साल खरीफ सीजन में 20 से 25 फीसदी प्याज ज्यादा ज्यादा लगा है, लेकिन बारिश से महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश में खेती में लगी खरीफ वाले प्याज की फसल को नुकसान हो रहा है। अगले महीने नई आवक शुरू होने तक अगर ज्यादा नुकसान हुआ तो प्याज की कीमतों में उछाल आ सकता है। वर्ष 2021-22 में प्याज का रिकॉर्ड 317 लाख टन उत्पादन हुआ था, जो वर्ष 2020-21 के दो सौ छियासठ लाख टन के से करीब उन्नीस फीसदी ज्यादा था। उपभोक्ता मामलों के मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक देश भर में खुदरा बाजारों में प्याज 12 से 60 रुपए किलो बिक रहा है और इसकी औसत कीमत छब्बीस रुपए तेईस पैसे है। उधर प्याज की गिरती कीमतों के कारण महाराष्ट्र के किसान परेशान हैं। पिछले करीब चार महीनों से प्याज के दाम किसानों को रुला रहे हैं। सरकार की तरफ से खरीदारी बंद होने के कारण किसानों को औने पौने दाम पर अपनी उपज बेचनी पड़ रही है। लेकिन बाजार जानकारों का कहना है कि अगर उत्पादन कम रहता है तो आने वाले दिनों में प्याज की कीमतों में सपोर्ट आता हुआ दिखाई दे सकता है। Bureau report, market times TV.